Good morning student, class LKG, subject English, write and learn, आप मैं आपको words में बताऊँगी, जिसको आपको याद करना है और लिखना है HW के copy में आप लोग इसको याद करके लिखियेगा चलिए बोरिए P A R R O T Perrot, Perrot means Tota P I G E O N Pigeon means Kabuta S P A R R O W Spear, Spear means Gorea P E A K C O C K Peacock means More O W L Aul, Aul means Ullu S W A N Swan means Hans C R O W Crow, Crow means Cowa D U C K Duck means Butter L T E N Hand means Mordi K I E E I mean Chee So, यह है बोर्ड से जिसको आपको याद करना है और लिखना है Okay, thank you We are fixable here P A R R O T Perrot means Tota P I G E O N Pigeon means Kabuta S P A R O R O W Sperm means Goraya P E A C O C K Peacock means Mord O W L Aul Aul means Ullu S W A N Swan means Hans C R O W Crow means Cowa D U C K Duck means Butter H E N N means Murgi K I T E Kite means Chee यह Birds name है जिसको हिंदी में आप पंच्छी भी बोलते हैं यह हम आपको इसे क्लास में आपनों को हिंदी में पंच्छीों के नाम बताये थे तो यह आज हम आपको इंग्लिज में बता रहे हैं जिसको आपको लिखना है और यह आपको रपना है यही आप HW में यहीं कंप्रिन कर दिए ठीक है ओके थेंक यू गुर्बॉर्डियों इस्टुरेंट क्लास M.A.G सब्जेक हिंदी आज मैं आपको साथ दिनों के नाम लिखें साथ दिनों के नाम जो सेवें डेज उसको बोते हैं तो देखिए सोमवार, मंगलवार, बुद्धवार, गुरुवार, सुक्रवार, सनीवार और रवीवार यह साथ दिनों के नाम है इसको सोमवार उसको होनिंग लिखेंट में क्या बोलते हैं बंडे मंगलवार उसको बोलते हैं क्यूजडे बुद्धवार उसको बोलते हैं वैटनेस दे गुरुवार उसको बोलते हैं फ्रस्डे शुक्रवार इसको बोलते हैं फ्राईडे सनीवार इसको सतेडे और रवीवार उसको संडे तो यह साथ दिनों के नाम है जिसको आपको लिखना है और याद करना है यह आप HW में भी लिखेंगे, कॉपी में, HW के कॉपी में भी लिखेंगे, अब आपको फिर से बत्या देते हैं, यह देखें, सोबवार, मंकलवार, बूधवार, गुरुवार, शुक्रवार, सनिवार और रविवार हो गया, ठीक है, थैंक यू, गुद्मोर्णी इसुगेंट, क्लास L.P.G. और सब्जेक, मैं, आज मैं आपको सेप्रेक्ट बताऊंगी, सेप्रेक्ट मतलब होता है, घटाना, घटाओ, तो यह लाइन को आपको ब्रॉब करकेंगी, और कैसे सेप्रेक्ट बनेगा, वो मैं जैसे यह 4 है, यह 2 है, यह 1, 2, 3, 4, 4 लाइन अगर आप कर लिए, तो उसमें से आपको यह 2 मैनस कर दीजेगा, तो आपको यह क्या पच्छा है, पाउंट कर लिए 1, 2, यहां के आपका एंसर लोजाएगा, 2, यह है 6 और 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो यह 5, 6 लाइन ड्रॉब हो गया तो इसमें से 4 मैनस करना है तो 1, 2, 3, 4, 4 मैनस करेंगे तो यह 1, 2, यह आपका एंसर बचेगा, आपके समझोragenे, उसी तरह यह 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 है, उसमें से आपको 4 line drop करना है, तो 1, 2, 3, 4, यह 4 मैनस कर देंगे, तो इसमें क्या बचा, 1, 2, 3, ये 3 आपका answer आएगा ये 8 है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 में आपके कितना डॉकर माइनस करना है 5 1, 2, 3, 4, 5 5 माइनस कर देंगे तो क्या बचा 1, 2, 3 ये 3 आपका answer होगा उसी तरह ये 9 है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 9 9 में से कितना माइनस करना है 3 1, 2, 3 ये 3 कभी ये माइनस तो क्या होगा 1, 2, 3, 4, 5, 6 ये 6 आपका answer होगा ये है 7 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 में से कितना माइनस करना है 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 ये 6 माइनस कर देंगे तो आपका क्या बचा 1 फिर ये 5 है, 1, 2, 3, 4, 5, 5 में से ये 5 आप माइनस कर देंगे, तक क्या बचेगा, कुछ नहीं बचेगा, तो यहाँ पर जीरो डाल देंगे, ये फिर है, 1, 2, 3, 4, 4 है, यहाँ नीचे 0 है, इसमें कोई माइनस नहीं होगा, तो 1, 2, 3, 4, ये काउंट करके आप 4 लिख देंगे, ओक्या, समझ में आगा, उसी तरह ये आपको बनाना में समझना है, ये इसी गभी को कॉपी में आप लोग बनाएंगा सर्क्रे, तो ये आप रोका है, 6 का टेबल, इसको पहले पढ़िए, 6 1 जा 6, 6 2 जा 2, 6 3 जा 18, 6 4 जा 24, 6 5 जा 30, 6 6 जा 36, 6 7 जा 42, 6 8 जा 48, 6 9 जा 54, 6 8 जा 60, तो इसको आपको एश रोगी कोपी में 2 ताइम्स, दो बार लिखना है, 6 का टेबल, एक हम आपको बता दिये हैं, और इस बार आपको ये लिखना है, 6 का टेबल, तो फिर से बोलिए, 6 1 जा 6, 6 2 जा 12, 6 3 जा 18, 6 4 जा 24, 6 5 जा 30, 6 6 जा 36, 6 7 जा 42, 6 8 जा 48, 6 9 जा 54, 6 10 जा 60, तो आप लोग इसको याद करिएगा, Learn and Write, आप लोग याद जरिएगा और लिखिएगा, ठीक है, Thank You